और बिखेबाद अब मंडी की खबर तियोहारी सीजन आते ही मांग बढ़ने से चीनी की किम्तों में जोरदार तेजी देखी जा रही है दिली के ठोक बाजार में चीनी का भाव तीन साल की उंचाई पर पहुँच गया है ठोक बाजार में भाव पचास रुपए बढ़कर 3950 से 4150 रुपए प्रतिक क्विंटल के स्तर पर पहुँच गया है दिली में रीटेल में चीनी का भाव पैंतालीस रुपए प्रतिक कीलो के करीब पहुँच गया है चीनी के वैश्विक मांग में भी तीजी देखी जा रही है अगले साल कम उत्पादन के अरुमान के चलते देश में भी चीनी की प्रीमत उची बनी हुई है और आईए अब मंडियों का हाल जानते हैं देश की अलग-अलग हिसों में मंडियों में क्या भाव चल रहे हैं अभी आज देश की कुछ मंडियों पर नज़र डालते हैं सबसे पहले बात एश्या की सबसे बड़ी मंडी आजातपूर की सरकारी साइड एक मार्कनित के मताबिक दिल्ली की आजातपूर मंडी में सेव का भाव स्थिर बना हुआ है रॉयल डिलीजियस वेराइटी सेव का भाव 4,250 रुपे प्रतिक्विंटल से 11,000 रुपे प्रतिक्विंटल तक है अलाकि गुरुवार को दिन के बाजार के दौरान सेव का मॉडल प्राइज 7,750 रुपे प्रतिक्विंटल रहा चीकू का भाव 3,439 रुपे प्रतिक्विंटल है बाजार के दौरान चीकू का उचस्तर 4,500 रुपे तक पहुँचा था और अब सबजियों की बात करें भिंडी का 1,000 रुपे 1,600 रुपे प्रतिक्विंटल है 1,000 से लेकर 1,600 रुपे प्रतिक्विंटल के वीच में बाजार के दौरान भिंडी का मॉडल प्राइज 1,333 रुपे प्रतिक्विंटल रहा वहीं लौकी का मॉडल प्राइस 400 रुपए प्रतिकुंटल है मध्यप्रदेश की गुना मंडी में धनिये का मॉडल प्राइस 6200 रुपए प्रतिकुंटल है और वहीं अरहर का भाव 5000 रुपए प्रतिकुंटल पर बना हुआ है स्वयावीन के भाव में तीजी बनी हुई है करगोन मंडी में स्वयावीन का भाव 3101 रुपए प्रतिक विंटल है वहीं गेहूं का भाव 1690 रुपए से 1851 रुपए प्रतिक विंटल तक बना हुआ है शुक्रवार को बाजार के दौरान गेहूं का मॉडल प्राइस 1779 रुपए प्रतिक विंटल रहा है वैसे ही बात करें रायस्थान की जोदपुर मंडी में गौर सीड का मॉडल प्राइस 3405 रुपए प्रतिक विंटल है मुईं सरसों का भाव चार हजार 563 रुपे प्रतिक वंटल है और इसके बाद कूटा मंडी की बात करें तो कूटा मंडी में सोया बीन का भाव 3,150 रुपे प्रतिक वंटल है और धनिये का भाव जीरे के भाव में लगाता आतीजी बने हुई है गुज्रात के उंजा मंडी में जीरा सत्रह हजार एक्सोपचास रुपे प्रतिकून्टल है वही सर्सों का भाव भाव चार हजार रुपे प्रतिकून्टल है और इसे के साथ इस बूलिचन में एता हैं आप देखते रहें इंडिया 24-7